कहते हैं कि माता-पिता के संस्कार अपने बच्चों में ज़रूर आते हैं और कुछ इस तरीके की जो तस्वीर है आबकारी मंत्री Nitin Agarwal की दोनों बेटियों में देखने को मिल रही है। हमारे साथ वो दोनों लोग मौजूद हैं, इनाया है, अनाहिता है और उन्हीं के साथ साथ गरिमा अग्रवाल मैम भी हैं, Nitin Agarwal जी की पत्नी हैं। और इन बच्चों ने जो ऐसे बच्चे जिनके पास पैसा नहीं होता है, जो पढ़ लिख नहीं सकते हैं, उसके लिए इन्होंने इकाशा फाउंडेशन की शुरुआत करी है। इन दोनों बच्चों से बात करते हैं और जानते हैं इसके पीछे आखिर इनका प्रेरणा स्रोत कौन है। आ, सबसे पहले तो अनाहिता, आप ये बताओ कि इकाशा फाउंडेशन की जो शुरुआत है, इसको शुरू करने का ख्याल आपके मन में कब आया?
जब हम लोग छोटे थे तो हम लोग बाबा और पापा के साथ जो त्योहारों पे जैसे दिवाली पे हरदोई जाते रहते थे और वहाँ पे वो बहुत सोशल वर्क करते थे, बच्चों को पटाखे देते थे, मिठाइयाँ देते थे। तो उससे हम लोगों को भी इंस्पिरेशन आई कि हम लोग कुछ शुरू करें और फिर मम्मा ने भी बोला कि हमें ऐसा कुछ शुरू करना चाहिए, तो इसलिए हमने शुरू किया।
तो आप ऐसे छोटे बच्चों को देखती होंगी जो सड़क पे लगता है आपको कि जो पढ़ लिख नहीं सकते, तो आपको लगा कि इनको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करना चाहिए।
हाँ, हमें लगा कि हम लोगों को इतनी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है तो उसके वजह से अगर हम इन लोगों को थोड़ा कुछ दे सके, अपनी अपनी एजुकेशन थोड़ी सी उनके साथ बांट सके तो अच्छा होगा।
तो हमारे साथ इनाया भी मौजूद है। इना, इनाया आपके जो दादा हैं, इनके दादा जो हैं वो नरेश अग्रवाल हैं, बहुत बड़े राजनीतिक रहे हैं। उनको देख के भी कुछ प्रेरणा मिली। मुझे लगता है जब आपकी आंखें ही खुली होंगी तो ही आप देखती होंगी कि हज़ारों लोग आपके घर पर आते थे।
हाँ, आते तो थे और उनके साथ उनने भी हमेशा सब सबको हेल्प करने के लिए सब कुछ किया, तो इसी सब में हम बड़े हुए हैं, तो हमें लगा हमें भी करना ही चाहिए।
अच्छा, अगर हम इसके इसमें टेक्नोलॉजी के मुझे लगता है आप लोगों को बताती हैं, क्या टेक्नोलॉजी है, कैसे बच्चों को सिखाने पढ़ाने का काम किया जाता है, कंप्यूटर की बात या फिर अन्य बात करी जाए?
तो अभी तो हम उस स्कूल में है, हमने कंप्यूटर्स दिया है, हम एक करिकुलम रेडी कर रहे हैं कि तो जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और वर्ड वगैरह, उनको यही सब सिखाना है और कैसे यूज़ करते हैं, इसके सारे टूल्स यूज़ करते हैं, उस तरीके से कुछ।
तो आपके मन में मतलब ये सोच कैसे पैदा हुई, मैं ये जानना चाहता हूँ, क्योंकि लोग तो होता है बाहर जाते हैं, घूमते फिरते हैं, जो मैंने देखा है, लेकिन ऐसे बच्चों के लिए जो पैसे के अभाव में पढ़ लिख नहीं सकते हैं, इलिटरेट रह जाते हैं, आपको लगता है इससे इनको भी मौका मिलेगा?
हाँ, तो जैसे नाहिदा ने बोला कि हम हमें हमेशा से ही हुआ कि हमें लोगों की हेल्प करनी है एंड हमें लगा कि ऐसा कोई पोटेंशियल जो उन्हें खुद में ना दिख पाए, शायद अगर हम मदद करें वो लोग कुछ निकल आए। And it's not only about technology, sports में भी कि जो बड़े से बड़े स्पोर्ट्समैन होते हैं वो बहुत छोटे छोटे गाँव से कभी कभी होते हैं, तो क्या पता हम भी कुछ निकाल पाएँ।
बिल्कुल, तो आप दोनों ही अभी पढ़ाई कर रही हैं, खुद पढ़ाई कर रही हैं, उनको पढ़ाने का समय कैसे मैनेज करती हैं?
हम जब भी ब्रेक्स में आते हैं तो हम लोग जा कोशिश करते हैं कि हम लोग वहाँ जाएँ और उनसे बच्चों से मिले, पर अगर नहीं होते तो मम्मा उन प्रिंसिपल से कोऑर्डिनेट करती है और फिर उनके लिए इवेंट्स प्लान करती है एंड चीज़ें यहाँ से भिजवाती रहती है।
तो हमारे साथ ये कहा जा सकता है कि इनकी मार्गदर्शक जो हैं गरिमा अग्रवाल भी मौजूद हैं। मैम ये बताइए, आपका तो मुझे लगता है कि पूरी फैमिली, मतलब आपके ससुर की अगर बात करी जाए नरेश अग्रवाल जी, सभी लोग जानते हैं, आपके पति Nitin Agarwal भी UTTAR PRADEsh सरकार में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। तो क्या सोच के आपके जो बेटियों के अंदर ये जो प्रेरणा आई है, इसको किस तरीके से देखती हैं आप और कैसे पूरा कर रही हैं?
सी अगर आप देखते हैं तो एक बिजनेसमैन का बच्चा बिजनेस में घुसता है, तो मुझे लगता है कि राजनीति का बच्चा और वो बच्चे जो ऐसे माहौल में पले बड़े हैं जिसमें उन्होंने बाबा और पापा को सिर्फ और सिर्फ लोगों के लिए ही काम करते हुए और भाव इतना अच्छा है उनका, तो वो चीज़ घर में आ ही जाती है। हम लोग दिन रात बस यही देखते हैं, तो मेरे ख्याल से शायद बच्चे उसी से प्रेरित हुए हैं।
तो बच्चों के बच्चों के जो दादा हैं वो कितना सपोर्ट करते हैं, कहते हैं कि हाँ इनको और आगे बढ़ना चाहिए, इसको लेकर उनका सपोर्ट भी मिलता है?
और हाँ हाँ, पूरा सपोर्ट मिलता है। वो तो बड़ा खुश होते हैं कि हमने बच्चों को एक सही रास्ता दिया है, सही राह दिखाई है। नहीं तो आजकल के बच्चे बहुत भटक जाते हैं, वो सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। तो बहुत बड़ी चीज़ है कि हमारे बच्चों ने औरों के बारे में सोचा।
और इनके जो पापा हैं Nitin Agarwal जी, वो कितना खुश होते हैं बच्चियों को इस तरीके का काम करते हुए देखकर?
वो बहुत खुश होते हैं, बल्कि वो खुद से इन्हें कितनी बार वहाँ लेके जाते हैं। जब हम लोग कोई ना कोई इवेंट ऑर्गेनाइज़ करते हैं, वो अपना पूरा सपोर्ट देते हैं, आते हैं हम लोगों के लिए। जैसे अब हम प्लांटेशन ड्राइव कर रहे हैं तो उसके लिए सब पेड़ पौधे सब।
कितने अभी तक क्या लगता है आपको, कितने बच्चों को आपने शिक्षा दे रही है, कितने बच्चों को आपने मोटिवेट किया होगा?
अब देखिए, उस स्कूल में तो प्राइमरी है वो स्कूल, तो अरी करीबन उनके यहाँ 180 बच्चे हैं। तो अब उनका एक नया सेक्शन खुल रहा है जिसमें क्लास एट टू ट्वेल्व है, तो अगर हमें मौका मिलेगा तो हम वहाँ भी मदद करेंगे।
मतलब बच्चों के त्योहार को भी आप सेलिब्रेट करने का कुछ ऐसा?
जी जी, सारे त्योहार हमने पिछली बार दिवाली मनाई थी उनके साथ, बहुत अच्छा लगा था। बल्कि बच्चे हम लोगों का इंतज़ार करते हैं, तो अच्छा लगता है उन लोगों के साथ मनाने में।
आपके पापा पॉलिटिशियन हैं, पता है आपको, तो यहाँ से लेकर बेंगलोर तक का जो जिक्र है होगा, कितना खुश होते हैं, ये क्या क्या कहना चाहेंगे आप?
किस बारे में?
पापा क्या कहते हैं आप लोग को इस तरीके का काम करते हुए देखकर?
पापा तो बहुत खुश होते हैं, पापा हमेशा मोटिवेट करते हैं, वो जाते भी हमारे साथ है, वो हेल्प भी करते हैं सब कुछ प्लान करने में, वो हैं तो।
क्या कहना चाहेंगी आप उन बच्चों के लिए जिनको आप इस तरीके का मौका देना चाहती हैं, कुछ कहना चाहेंगी जो बच्चे आपको सुन रहे हो कि आपकी इकाशा फाउंडेशन से जुड़ें?
वो बच्चे आई थिंक बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट और बहुत ज़्यादा इंथुसियास्टिक है कुछ करने को, क्योंकि जब भी हम कुछ करते हैं वो बहुत एक्साइटमेंट से सब कुछ करते हैं। उनको हमेशा बहुत एक्साइटमेंट रहती है कि हम आए उनके साथ कुछ करें एंड एक्टिविटीज़ करें। तो।
चलिए, बहुत शुक्रिया अनाहिता और इनाया और गरिमा जी हमारे साथ मौजूद थी। और इकाशा फाउंडेशन के जरिए ऐसे बच्चों को पढ़ाने का काम किया जा रहा है जो बच्चे पैसे के अभाव में अपनी शिक्षा को पूरी नहीं कर पाते थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद कुमार के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.